The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है। मैं हूं Dr.Paramjeet, आप देख रहे हैं Dr.Education. और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है विटामिन डी Toxicity पे। सो विटामिन डी की Toxicity के ऊपर बातचीत करेंगे। विटामिन डी की Toxicity यानी विटामिन डी आपके शरीर में ज़्यादा हो जाने को बोलते हैं विटामिन हाइपर विटामिनोसिस डी। ये बहुत ही ज़्यादा रेयर है, लेकिन ये बहुत ही पोटेंशियली सीरियस कंडीशन है। और ये तब होता है जब आप विटामिन डी लेते ही जाते हो, लेते ही जाते हो, लेते ही जाते हो बिना सोचे समझे। और आज के ज़माने में ये थोड़ा कॉमन होते जा रहा है, because आज के ज़माने में Doctor विटामिन डी बहुत कॉमनली दे रहे हैं और देना भी चाहिए, क्योंकि लोगों का धूप से एक्सपोजर कम हो रहा है। धूप is actually the most important source of vitamin D. आप धूप में जाते नहीं हो, विटामिन डी कम हो रहा है तो विटामिन डी दिया जा रहा है। वाइट Doctor ने कहा दो हफ्ते लो, चार हफ्ते लो, आठ हफ्ते लो, आप जिंदगी भर लेते जा रहे हो, so that is a problem. Doctor ने कहा हफ्ते में एक बार लो, आप रोज ले रहे हो, so that is a problem. Problem of understanding the dose, problem of understanding the requirement. So high vitamin D toxicity large doses के ऊपर होते हैं, यानी कि अगर आपने हफ्ते में एक बार लेने वाली गोली रोज लेनी शुरू कर दी, या हफ्ते में एक बार लेने वाला इंजेक्शन रोज लेना शुरू कर दिया, या जितने हफ्ते बोला था, चार हफ्ते बोला था, आठ हफ्ते बोला था, और उसको आप पंद्रह हफ्ते, सत्रह अठारह हफ्ते लेते ही जा रहे हो, लेते ही जा रहे हो, then there is a can be an issue, right? Because <clears throat> होता क्या है, बट uh, इसका एक चीज समझनी है आपको कि विटामिन डी की Toxicity धूप से, केवल धूप से या केवल डाइट से नहीं हो सकती। कि मैंने डाइट में विटामिन डी वाली चीज़ ज़्यादा खा ली होगी ना, मैंने धूप में ज़्यादा बैठ गया होगा ना, सप्लीमेंट्स ही उसका एकमात्र कारण होंगे, सप्लीमेंट्स की डोसेज में गलती उसका एकमात्र कारण होंगे। That is the only reason which you might be, which might lead to vitamin D toxicity, right? Now why is that? Because uh, जब आप धूप में जाते हो then your body can actually regulate the amount of vitamin D produced by the sun exposure. और जो विटामिन डी फूड में तो बहुत ज़्यादा होता ही नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ फोर्टिफाइड सीरियल्स में होता है, दूध, दूध फोर्टिफाइड हो सकता है एंड उसके अंदर होता है तो बहुत मिनिमल मात्रा में होता है। डेफिशिएंसी को करेक्ट करने वाला डोसेज जो हाई डोसेज है वो आपको tablet से ही मिलेगा।
सो, अगर आप गलती से मिस्टेक हो गई और ऐसा हो गया कि आपने विटामिन डी ज़्यादा ले लिया, ज़्यादा दिनों तक ले लिया और विटामिन डी Toxicity हो जाती है, तो उससे प्रॉब्लम क्या होता है, उसका Scientific रीज़न क्या है, क्यों प्रॉब्लम होता है, वो समझते हैं। सी, विटामिन डी के बारे में हम इतना जानते हैं कि D is needed for absorption of calcium, right? Vitamin D is needed for absorption of calcium, मतलब विटामिन डी ज़्यादा होगा तो आपकी बॉडी के अंदर जहां पर आप दूध पी रहे हैं, आप कैल्शियम वाले फूड खा रहे हैं, हाई कैल्शियम फूड खा रहे हैं, पनीर खा रहे हैं, whatever you are eating, right, उसमें जो कैल्शियम है वो सारा का सारा एब्जॉर्ब होगा, ज़्यादा ज़्यादा एब्जॉर्ब होगा, विटामिन डी ज़्यादा होगा तो। So what, what happens when your body has high amount of vitamin D, आपकी बॉडी में कैल्शियम बिल्डअप होने लगता है। So your body becomes hypercalcemic, right? अपने आप में कैल्शियम बिल्डअप अपने आप में आपको, अ, नौशिया वॉमिटिंग करवा सकता है, यानी कि उल्टी आ सकती है और उबकाई आ सकती है, वीकनेस फील हो सकती है, या फिर फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, बहुत बार पेशाब जाने का मन कर सकता है। अब इस केस में क्या हो रहा है कि calcium is suppose to go in the bones, right? मान लो आपके पास इतना सा लॉकर है और वो घर पे लॉकर भरता गया, भरता गया, भरता गया, उसके बाद लॉकर का दरवाजा ही नहीं बंद हो रहा, आपने कहा चलो रस्सी से बांध देता हूँ, उसके बाद और भर रहे और भर रहे, तो उसमें से पैसा गिर रहा है, इतना पैसा, इतना पैसा। तो वैसे ही आपके शरीर में कहते हैं कि इतना कैल्शियम, इतना कैल्शियम हड्डियों में भर लिया, हड्डियां भर गई हैं, अब क्या करें, हड्डियों में दर्द होने लगा, इतना कैल्शियम मुझे ना चाहिए, राइट? आपने कैल्शियम कैल्शियम भर दी, उसके बाद में खून में कैल्शियम ज्यादा आने लग गया, उसके बाद में यूरिन में कैल्शियम ज्यादा आने लग गया कि भाई निकालना है, कहां से निकाले बॉडी, गरीब बॉडी कहां से निकाले, तो यूरिन में फिर इतना कैल्शियम के बाद स्टोन्स होने लग गए। तो अब हाइपर कैल्सीमिया की वजह से स्टोन्स हो सकते हैं। पहले तो याद रखिएगा, इसका मतलब ये नहीं कि आप कैल्शियम विटामिन डी ले रहे हो तो आपको स्टोन होंगे, नहीं, ये रेयर है। पहली बात तो ये, आपने गलत तरीके से डोज लिया तो होगा, रिमेंबर that. ओए <clears throat> तो एक वीडियो मैंने पहले भी बनाया था कि सिर्फ हाई कैल्शियम, सिर्फ कैल्शियम अकेला लेने से कैल्शियम स्टोन्स नहीं होते, alright? You need to have high vitamin D for absorption of that calcium, वरना अगर आप 2000 मिलीग्राम कैल्शियम खा लोगे तो आपकी बॉडी उसमें से सिर्फ 500-600 मिलीग्राम एब्जॉर्ब करेगी, बस, बाकी सब चला गया, ठीक है। So that's how it is. आपके शरीर को 1500 मिलीग्राम तक एक दिन में कैल्शियम चाहिए हो सकता है, 1000 से 1500, 2000 तक maximum, depending upon your pregnant तो नहीं हो, बुढ़ापे में कैल्शियम की कमी तो नहीं है बॉडी में, उसके बेसिस पे। सो यहां पर कैल्शियम ज्यादा होने से स्टोन्स हो सकते हैं, आपको कैल्शियम के स्टोन्स किडनी में हो सकते हैं, गॉल ब्लैडर में स्टोन्स नहीं होंगे। अब इसमें treatment क्या होगा, तो यह सीरियस कंडीशन हो सकता है, स्टोन्स हो रहे हैं, बॉडी पेन हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, बट ऐसा कोई जानलेवा तो नहीं होगा at the moment, but it's a serious thing, जानलेवा नहीं होगा, ज्यादा ज्यादा स्टोन्स होंगे। उसके बाद क्या होगा treatment, you have to stop taking the vitamin D and limit your calcium intake. Calcium intake बंद नहीं करना है, लिमिट करना है, because you still need some amount of calcium. अगर हाइपर कैल्सीमिया प्रूवन है, ब्लड के अंदर कैल्शियम लेवल बहुत ज्यादा है, तब बंद करो, वैसे नहीं, टेस्ट करा लो, राइट, सीरम कैल्शियम करा लो, विटामिन डी लेवल्स करा लो, बी ट्वेल्व करा लो, करा लो, बोन स्कैन करा लो, हड्डी भर तो नहीं गई है, कितनी है, right, what is it happening, right. Urine में करा लो, यूरिन में कैल्शियम स्टोन्स के क्रिस्टल्स, कैल्शियम ऑक्सलेट, ऐसी चीजें तो नहीं आ रही है, थिंक अबाउट इट। पानी ज्यादा पियो, जल्दी जल्दी निकले, right. So stop taking vitamin D, stop taking calcium, restrict calcium, talk to your doctor, right. इस केस में अगर पेन हो रहा है, कैल्शियम ज्यादा हो गया है, स्टोन बन गए हैं, बॉडी में एक्चुअल हाइपर कैल्सीमिया आ गया है, तब फिर कुछ मेडिकेशन देनी पड़ती है। देर आर बिसफॉस्फोनेट्स नाम की दवाइयां हैं, कई बार इंजेक्शंस होते हैं उसके, कभी-कभी स्टीरॉइड्स देना पड़ता है, कैल्शियम इन्फ्लामेशन भी कर सकता है अगर बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाए तो। Something which is good can be bad. नमक ज्यादा डाल दिया तो कड़वा हो जाएगा, कम डाला तो टेस्ट नहीं आएगा। So calcium is a required thing, but you have to balance it. So अब ये किस लेवल पे Toxicity होगी समझते हैं। नॉर्मली जो इंडिया में ज्यादातर कैल्शियम विटामिन डी का डोज मिलता है सिक्सटी थाउजेंड यूनिट्स का मिलता है। सिक्सटी थाउजेंड यूनिट्स की capsule, उसकी लिक्विड, उसकी सैशे, ऐसा मिलता है। और जो बाहर मिलता है कई बार पाँच हज़ार, चार हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, और जो कैल्शियम के साथ गोली में मिला के आता है वो दो सौ यूनिट होता है, दो सौ इंटरनेशनल, चार सौ इंटरनेशनल यूनिट, और वो तो बहुत ही कम है, उससे तो कभी Toxicity नहीं होने वाली, वो मेंटेनेंस हो गया। डेफिशिएंसी करेक्शन के लिए आपको doctor देते हैं, अगर आपकी विटामिन डी डेफिशिएंसी निकल के आती है, आपको देते हैं सिक्सटी थाउजेंड यूनिट, आपको कहते हैं, अ, वंस अ वीक ले लो, वंस अ वीक ले लो, आठ हफ्ते बारह हफ्ते बोलते हैं। लेकिन अगर आप उसको वंस अ डे लेंगे, sixty thousand units vitamin daily for several months, यानी कि सात दिन लगातार ले लिया तो Toxicity हो जाएगी, नहीं, okay, sixty thousand international units every day for several month, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, तब जाके ये कैसे केसेस में Toxicity देखी गई है। सो, किससे गलती हुई? पेशेंट से समझने में, doctor से समझाने में, राइट। सो अंडरस्टैंड, अगर doctor ने बोला एक महीने बाद आओ, एक हफ्ते में एक गोली लो, तो सुन लिया करो, it's important, okay. So this is important. And normal R D A recommended dietary allowance आपका होता है six hundred to one thousand international units of vitamin D every day, ये नॉर्मल रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस होता है। अब इसमें अगर आपकी डेफिशिएंसी आप फाइव थाउजेंड ले लो पर डे, आपकी डेफिशिएंसी पूरी हो जाएगी पर डे, पर डे फाइव थाउजेंड या sixty thousand per week, approximately okay okay हो गया, है ना। दैट्स हाउ, दस हजार पर डे ले लिया, सिक्सटी थाउजेंड पर वीक, तो इक्वली हो गया, है ना। So that's how you need to understand the requirement. And फिर एक महीने दो महीने बाद चेक करना है कि भाई एक दो महीने में कितना हुआ, and then stop taking it. कई बार हम लोग कहते हैं महीने में एक बार ले लो मेंटेनेंस के लिए, महीने में एक बार सिक्सटी थाउजेंड ले लो if you are deficient, if you are not going out in the sun. महीने में एक बार लेने से कभी कभी Toxicity नहीं हो सकती।
है ना? That's how it is. Higher doses ले रहे हो, इंजेक्शन ले रहे हो, वो सिक्स लाख यूनिट का आता है। छः लाख यूनिट रोज नहीं लगाने, हफ्ते में एक बार लगाने, ज़्यादा से ज़्यादा चार लगाने बस। सो, अपने doctor से डिस्कस करो, जो बोलते हैं समझो, प्रिस्क्रिप्शन पे टाइप आता है, टाइप को देखो, नहीं टाइप है तो लिखित में समझो क्या लिख रहे हैं, बात करके उठो। That's how calcium and calcium importance are. Calcium deficiency भी खतरनाक है, विटामिन डी डेफिशिएंसी और इसमें भी वीकनेस, कमजोरी है और कई बीमारियां होंगी, Toxicity में भी होंगी। तो that's all about vitamin D toxicity. Please talk to your doctor if you think आप गलत डोज ले रहे हो, आपको कोई इशू है, टॉक टू देम या टॉक टू मी। मेरा नंबर आपको पता है, WhatsApp number. Thank you so much, stay connected, stay healthy.